बहुत समय पहले की बात है, एक गांव था। उस गांव में एक छोटे से मकान में सरस्वती अपनी बेटी गीता के साथ रहती थी। अपने घर में वे दोनों आनंद से रहती, जो कमाती उसी में गुजारा करती। चलो हम अपनी कहानी को आगे बढ़ा। माँ, आप आज इतने परेशान क्यों लग रहे हो? बेटी, आज मैं काम पर गई थी और आज मुझे कोई काम नहीं मिला, तो हम आज हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। कोई बात नहीं माँ, चिंता मत करो, एक दिन नहीं खाएंगे तो क्या हो जाएगा, सोचो ये हमारा व्रत है। मुझे माफ़ कर दो बेटी, मैं तुम्हें खुश नहीं रख पा रही हूँ। हाँ, आपका साथ है ना, इसलिए मैं खुश हूँ। काश कोई ऐसा होता जो हमारी दुख तकलीफ को दूर कर पाता और मेरी माँ को पूरा दिन मजदूरी भी नहीं करनी पड़ती। आप कौन हो? मैं परियों के देश से आई हूँ। तुम्हारा दिल साफ और सच्चा है। पर आप यहाँ क्यों आए हो? मैंने देखा कि तुम अपनी माँ से कितना प्यार करती हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करने आई हूँ। आने के लिए धन्यवाद परी माँ। क्या तुम मुझे बताओगी कि मैं तुम्हारी मदद किस तरह से करूँ? हमें सोना चांदी या पैसे का कोई लालच नहीं है परी माँ। मुझे अपनी माँ की चिंता होती है, दिन रात मेहनत करती है घर का खर्चा चलाने के लिए। हमारे खाने पीने का कुछ इंतजाम हो जाए तो मेरी माँ चिंता मुक्त हो जाएगी। तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें एक ऐसी पतीली दूंगी जिससे तुम्हारे खाने पीने की समस्या खत्म हो जाएगी। मेरे जादू मेरे जादू, कर ऐसी पतीली प्रकट जिससे किसी भूखे की भूख मिट जाए। अपने हाथ आगे करो, हो जा प्रकट। धन्यवाद परी माँ। लेकिन तुम्हें एक ऐसा मंत्र बोलना होगा जिससे पतीली खीर पकाएगी। जी परी माँ, बोलिए। भोजन का समय होने पर पतीली को चूल्हे पर चढ़ाओ और कहो, पतीली पतीली झटपट पका, भूख लगी है खीर पका। और जब तुम्हारे खाने लायक खीर पक जाएगी तब तुम्हें एक और मंत्र बोलना है। कहना, पतीली पतीली हो जा ठप, भूख हमारी भागे टप। धन्यवाद परी माँ, हम आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। तुम सच्चे दिल की हो, इसलिए मैंने तुम्हारी मदद की।
अरे, परी माँ कहाँ गई? हो, मैं भी कितनी पागल हूँ। तो जादू कर सकती है ना, इसलिए वो गायब हो गई। चलो मैं अपनी माँ को बताती हूँ, वह ये सब सुनकर खुश हो जाएँगी। माँ माँ, कहाँ गई? इधर आना तो। हाँ बेटा, क्या हुआ? मैं आ रही हूँ। क्या हुआ बेटी? बेटी, ये पतीली कहाँ से आई? माँ, परी, परियों के देश से परी माँ हमारी मदद करने आई थी। है? क्या? क्या क्या? परी माँ? माँ, परी माँ ने ये पतीली दी है। परी माँ तो ठीक है, लेकिन पतीली हमारी मदद कैसे करेगी? माँ, मैं आपको बता देती हूँ कि हमें इसका इस्तेमाल कैसे करना है। एक बार हम इसे चूल्हे पे चढ़ाएँगे तो ये खीर पकाएगी। चलो मैं आपको ये बता देती हूँ कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। पतीली पतीली झटपट पका, भूख लगी है खीर पका। माँ, देखो खीर पक गई। अब मुझे एक और मंत्र बोलना चाहिए क्योंकि हमारे खाने लायक खीर बन गई है। पतीली पतीली हो जा ठप, भूख हमारी भागे टप। माँ, खीर चखो और बताओ ये कैसी बनी है। वाह, खीर तो इतनी स्वादिष्ट थी कि मैं सारी खा गई। बहुत बहुत धन्यवाद परी माँ का।
अरे आज ये माँ बेटी इतनी खुश कैसे लग रही हैं?
माँ, अब ये पतीली ही हमारी भूख मिटाएगी, आपको अब मजदूरी करने की जरूरत नहीं।
अच्छा तो ये बात है, पर जरा मैं भी तो देखूं ये कौन सी पतीली है। जब ये कहीं जाएंगी ना तब मैं इनका इनकी पतीली चुरा लूंगा। कालिया चोर है मेरा नाम आखिर।
चलो माँ, बहुत रात हो गई, अब हम सो जाते हैं। ठीक है बेटा, चल सो जाते हैं। अगली सुबह। माँ माँ जल्दी उठो, हम जल्दी से तैयार होकर नहा धोकर मंदिर जाएंगे। चलो चलो बेटा, तैयार हो जाते हैं। माँ बेटी दोनों मंदिर चले जाती हैं।
अरे यहाँ तो घर में कोई भी नहीं है, चलो मैं पतीली चुरा लेता हूँ। पतीली पतीली झटपट पका, भूख लगी है खीर पका। अरे ये खीर तो उबलने लग गई, अब मुझे इसे रोकने का मंत्र तो आता नहीं है, अब मैं क्या करूं, कोई मुझे बचाओ। अरे ये तो उबल रही है, अरे कोई बताओ, कोई बचाओ, बचाओ कोई, अब उबल रही है, उबल रही है, इसको बंद कैसे करूं, ये तो पूरी गली मोहल्लों तक पहुंच गई।
अरे ये कालिया चोर के घर से बाहर खीर क्यों आ रही है?
अरे माँ, वो तो चोर है, वो हमारी खीर वाली पतीली तो नहीं चुरा लाया? चलो चलो बेटी, हम वो देखते हैं।
अरे मुझे माफ़ कर दो, कृपया करके मुझे माफ़ कर दो। ये खीर को उबलने से कैसे रोकते हैं, कृपया करके मुझे बता दो।
पर तुम बाहर जाओ, हम अपने आप मंत्र बोलकर हम खीर को उबलने से रोक लेंगे। हम नहीं चाहते कि तुम दोबारा से ये हरकत करो और फिर से ये सब हो जाए।
अच्छा ठीक है, मैं यहाँ से जा रहा हूँ और मुझे एक बार फिर से माफ़ कर देना।
पतीली पतीली हो जा ठप, भूख हमारी भागे टप। चलो ये तो बंद हो गई उबलने से।
अरे मुझे माफ़ कर दो, मुझे ना पतीली चाहिए और ना खीर चाहिए, बहुत बड़ी गलती होगी, मुझे माफ़ कर दो।
ठीक है, हमने तुम्हें माफ़ किया, पर आगे से ये काम दोबारा मत करना, तुमने अपना सबक सीख लिया है। कालिया चोर अब इतना डर गया है कि उसने चोरी करना तक छोड़ दिया और उसको अब सपने में भी उबलती खीर दिखाई देती है। फ्रेंड्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी? अच्छी लगी तो कमेंट करके बताना और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। बेल आइकन को दबाना मत भूलना ताकि मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching, bye bye.